हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel exam for you में। दोस्तों, जिसने भी Indian navy tradesman mate का पेपर दिया है उसके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है, क्योंकि अभी अभी Indian navy tradesman mate से रिलेटेड आपकी एक लेटेस्ट अपडेट आई है। रिजल्ट को लेकर क्या लेटेस्ट अपडेट आई है, ऑफिशियल क्या नोटिस आपका आया है, कैटेगरी वाइज आपके कितने नंबर हो कि आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में नाम आ जाए, क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए आपको, मेडिकल आपका कब होगा, कैसे होगा, क्या Indian navy tradesman mate में नॉर्मलाइजेशन होगा या नहीं। यानी Indian navy tradesman mate से रिलेटेड बच्चों के मन में काफ़ी सवाल चल रहे हैं। अगर दोस्तों आपको सभी सवालों के जवाब चाहिए तो वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहें। अगर आप ये वीडियो एंड तक देख लेते हैं तो सभी सवालों का जवाब आपको इसी वीडियो में मिल जाएगा और कोई वीडियो आपको देखने भी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं, तो जल्दी से EXAM 4U channel को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को ऑन कर लेना, जो भी अपडेट होगी सबसे पहले आपको यहीं पर देखने को मिलेगी। तो बात कर लेते हैं पहले आपकी कट ऑफ की, क्योंकि आपका पेपर हो चुका है, अब कट ऑफ की बारी है, उसके बाद आपका रिजल्ट आएगा। क्या रिजल्ट आया है, लेटेस्ट अपडेट आई है, वो भी मैं आपको यहीं पर बताऊंगा, तो आप टेंशन फ्री रहें बिल्कुल। पहले कट ऑफ की बात कर लेते हैं। कैटेगरी वाइज अगर आपके इतने मार्क्स आ रहे हैं दोस्तों तो अपने डॉक्यूमेंट आप रेडी रखें। क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए कैटेगरी वाइज वो भी मैं आपको यहीं पर बताऊंगा। अगर आप जनरल कैंडिडेट हैं तो 72 से लेकर 74 नंबर आपके लिए सफिशिएंट होंगे। ओबीसी कैंडिडेट के लिए 70 से लेकर 72 नंबर। अगर आप ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में हैं तो 68 से लेकर 70, एससी कैंडिडेट के लिए 65 से लेकर 68 नंबर सफिशिएंट होंगे। एसटी के लिए 61 से लेकर 64। अगर आप दोस्तों एक्स सर्विसमैन हैं, एक्स सर्विसमैन के लिए 60 से लेकर 62 नंबर सफिशिएंट होंगे। पीडब्ल्यूडी के लिए 61 से 63, पीडब्ल्यूडी OS सब कैटेगरी के लिए 63 से 65, वीएच के लिए 62 से 64 और एचएच के लिए 58 से लेकर 60 नंबर। अगर इतने मार्क्स हैं तो रेडी रहें अपने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। वीडियो अच्छी लग रही हो तो जल्दी से लाइक कर दें, अपने सभी दोस्तों के पास शेयर कर दें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं दोस्तों तो EXAM 4U channel को सब्सक्राइब करके जरूर जाना, बेल आइकन को ऑन कर लेना, जो भी अपडेट होगी सबसे पहले आपको यहीं पर देखने को मिलेगी। अब बात कर लेते हैं आपके डॉक्यूमेंट की, क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको चाहिए। 10th की मार्कशीट आपकी मांगी हुई है, आप कोई भी कैटेगरी से हो 10th की मार्कशीट आपको लेकर जानी है। आईटीआई का सर्टिफिकेट भी आपको लेकर जाना है, कास्ट सर्टिफिकेट आपको लेकर जाना है, जाति प्रमाण पत्र आपका मांगा हुआ है, जाति प्रमाण पत्र भी आपका सेंटर का होना चाहिए, स्टेट का आपका नहीं चलेगा। और जनरल कैंडिडेट के लिए दोस्तों कोई कास्ट सर्टिफिकेट आपका नहीं होता, तो ये भी आप बात ध्यान रखें। आईडी प्रूफ में Aadhaar card, PAN card, driving licence, voter ID, passport, कोई भी आईडी आपके पास हो वो लेकर आप चले जाएं। अगर आपके पास केवल आधार कार्ड है तो आधार कार्ड से ही काम चल जाएगा और कोई आईडी की बनवाने की भी आवश्यकता आपको नहीं है। कुछ स्टूडेंट बोल रहे हैं कि हमारे पास पैन कार्ड नहीं है, पासपोर्ट नहीं है, क्या हमें बनवाने पड़ेंगे? दोस्तों ऐसा नहीं है, अगर आपके पास केवल आधार कार्ड है तो आधार कार्ड लेकर आप चले जाएं और आईडी की आपको आवश्यकता भी नहीं पड़ेगी। डोमिसाइल आपको लेकर जाना है, मूल निवास प्रमाण पत्र आपका मांगा हुआ है तो मूल निवास प्रमाण पत्र आप लेकर जरूर जाएँ।
तो ये होगी आपकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की बात। अब बात कर लेते हैं दोस्तों आपकी सिलेक्शन प्रोसेस की। Indian navy tradesman mate में आपका सिलेक्शन प्रोसेस किस प्रकार से है। सिलेक्शन प्रोसेस है कंप्यूटर बेस्ड ऑनलाइन एग्जाम था। ऑनलाइन एग्जाम सभी का हो चुका, अब ऑनलाइन एग्जाम का रिजल्ट आने वाला है। ऑनलाइन एग्जाम का रिजल्ट आते ही डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराया जाएगा, जो बच्चे पास होंगे, और जो बच्चे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में पास हो जाएंगे उनका कराया जाएगा मेडिकल। मेडिकल जो है मिलिट्री हॉस्पिटल और गवर्नमेंट हॉस्पिटल दोनों का मान्य है। जहाँ पर आपको सेंटर दिया जाएगा वहाँ पर जाकर आप अपना मेडिकल करा लें। अब मेडिकल का कुछ क्राइटेरिया मेजरमेंट मैं आपको बता देता हूँ। जैसे आपका मिनिमम वेट दोस्तों 45 किलोग्राम होना चाहिए, इससे कम आपका नहीं चलेगा। आपकी आई साइट जो है 6/6 होनी चाहिए। अगर आपको चश्मा लगा है तो 6/12 आपका मांगा हुआ है, रिलैक्सेशन आपको दे रखा है। आपकी कोहनी 15 डिग्री से ज़्यादा बाहर नहीं निकलनी चाहिए। आपके घुटने मिले हुए नहीं होने चाहिए। टैटू के बारे में काफ़ी बच्चे पूछ रहे हैं क्या हमारे टैटू बनाए हम इसे निकलवाएं या नहीं। दोस्तों टैटू के बारे में कोई जिक्र नहीं कर रखा है Indian navy tradesman mate में, तो आप टैटू ना निकलवाएं। आपको अगर कोई फ्रैक्चर वगैरह है बॉडी में, हाथ पैर वगैरह आपका टूटा हुआ है, पहले मेजर फ्रैक्चर था तो भी आपको बाहर कर दिया जाएगा। तो ये हो गया आपकी मेडिकल से रिलेटेड बात। अब बात कर लेते हैं आपकी नॉर्मलाइजेशन की। क्या Indian navy tradesman mate में नॉर्मलाइजेशन होगा या नहीं? दोस्तों नॉर्मलाइजेशन तो होगा, लेकिन मार्क्स आपके ज़्यादा नहीं बढ़ेंगे। मैक्सिमम से मैक्सिमम 2 नंबर आपके बढ़ सकते हैं, 1 से लेकर 2। किसी का तो वो भी नहीं बढ़ेगा, ज़्यादा से ज़्यादा अगर बढ़ा 1 बढ़ सकता है और मैक्सिमम से मैक्सिमम 2 बढ़ सकते हैं, इससे ज़्यादा नंबर किसी का नहीं बढ़ेगा। तो ये हो गया आपकी नॉर्मलाइजेशन की बात। वीडियो अच्छी लग रही हो तो फटाफट से लाइक शेयर और सब्सक्राइब करते हुए आप जरूर चलेंगे EXAM 4U channel को। अब बात कर लेते हैं आपकी रिजल्ट की डेट की। रिजल्ट कब आ रहा है? दोस्तों रिजल्ट आपका इसीलिए नहीं आ रहा है अभी तक क्योंकि आपका 2019 की जो भर्ती है उसका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन चला हुआ है, जिसके कारण आपका जो रिजल्ट है वो पोस्टपोन हो रहा है दिन प्रतिदिन। जब तक प्रीवियस भर्ती का आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पूरा नहीं हो जाएगा उससे पहले आपका रिजल्ट नहीं देंगे। तो रिजल्ट कब तक आ जाएगा? लगभग सितंबर तक आ जाएगा आपका, लास्ट 25 सितंबर तक आपका रिजल्ट आ जाएगा, क्योंकि तब तक जो प्रीवियस भर्ती थी उसका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाएगा। तो रिजल्ट आपका 25 सितंबर तक आ जाएगा। उसके लगभग 15 दिन के बाद आपका जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन स्टार्ट हो जाएगा, जो बच्चे पास होंगे, और लगभग उसके 10 दिन के बाद आपका दोस्तों मेडिकल स्टार्ट हो जाएगा। यानी पूरा अक्टूबर आपका चलेगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल में। नवंबर में आपको ज्वाइनिंग लेटर मिलने स्टार्ट हो जाएंगे, इससे पहले ज्वाइनिंग लेटर आपको नहीं मिलेंगे। तो नवंबर में ज्वाइनिंग लेटर मिलने स्टार्ट हो जाएंगे, आप टेंशन फ्री रहें। कोई डॉक्यूमेंट अगर आपका पूरा नहीं है उसे बनवा लें, कोई मिस्टेक वगैरह है, नाम करेक्शन कराना है उसको अभी करा लें, अभी समय है आपके पास। तो सभी बातें मैंने आपको बता दी Indian navy tradesman mate से रिलेटेड। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो जल्दी से लाइक कर दें, अपने सभी दोस्तों के पास शेयर कर दें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं, तो जल्दी से एग्जाम फॉर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लें, ताकि आपको यहाँ पर जो भी अपडेट होगी सबसे पहले यहीं पर देखने को मिलेंगी इसी चैनल पर।
तो दोस्तों इस वीडियो में इतने। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।